नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है। दोस्तों, 11 दिन हो चले हैं, रूस लगातार यूक्रेन पे कहर बरपा रहा है। आलम यह है कि वहां कई शहर तबाह हो चुके हैं और रूस ने राजधानी कीव से लेकर के खारकीव, मारियोपोल, सुमी, ओदेशा तक भारी बमबारी की है। इसी बीच दोस्तों, इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसी बीच रूस ने यह दावा किया है कि उसने 11 दिनों में यूक्रेन में 2200 से अधिक सैन्य ठिकानों को नष्ट कर दिया है। इसके साथ ही भारी मात्रा में सैन्य उपकरणों का अपना निशाना बनाया है उसने, सैन्य उपकरणों को भी अपना निशाना बनाया है और उसने ये भी दावा किया है कि उसने यूक्रेन की मिसाइल रक्षा प्रणाली एस तीन सौ को भी नष्ट कर दिया है। इसके अलावा रूस के रक्षा मंत्रालय का ये भी कहना है कि रूसी सशस्त्र बलों ने यूक्रेनी भूमि पर उनसठ विमान और हवा में लगभग इक्कीस हजार से ज्यादा टैंक और बख्तरबंद लड़ाकू वाहन, छिहत्तर रॉकेट लॉन्चर, दो सौ चौहत्तर फील्ड आर्टिलरी और मोर्टार और विशेष ध्वस्त सैन्य वाहनों की पाँच सौ बत्तीस इकाइयों और उनचास को मार गिराया है। मानव रहित हवाई वाहन उपकरण भी उन्होंने भारी मात्रा में नष्ट किए हैं। रूसी रक्षा मंत्रालय के जो ऑफिशियल्स हैं उनका ये कहना है कि शनिवार यानी कि 5 मार्च को रूसी सशस्त्र बलों ने यूक्रेनी सैन्य अड्डे पर हमला किया। इस हमले में रूस ने यूक्रेन के 5 रडार स्टेशनों को अपना निशाना बनाया, उनका पूरा सिस्टम ध्वस्त कर दिया और यूक्रेन में ऑपरेशन के दौरान 2203 सैन्य ठिकानों को नष्ट कर दिया। इसके अलावा यूक्रेनी सशस्त्र बलों के 74 नियंत्रण बिंदु और संचार केंद्र, 108 एस तीन सौ, बुक एम वन और ओसा एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल सिस्टम के साथ साथ अड़सठ रडार स्टेशनों को पूरी तरह से नष्ट कर दिया है। ये रूस का दावा है, उनके जो डिफेंस ऑफिशियल है उनका ये कहना है। तो दोस्तों, ये जो रूस कह रहा है, जो ये कंटेंट है, किस तरीके से आप इसको ले रहे हैं? आप अपनी राय मुझे ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि लड़ाई में नुकसान किसका होता है? मानवता का होता है। आप अपनी राय मुझे ज़रूर दीजिएगा। फिलहाल इतना ही, फिर आपसे मिलती हूँ किसी और खबर के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखें। नमस्कार।